हेलो दोस्तों, हमारे चैनल cookkala में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे मीठा सोहाल। देखिए, मैंने 250 ग्राम मैदा ले लिया है। इसमें 50 ग्राम मोयन डालेंगे, 50 ग्राम घी है ये। एक पिंच से भी कम मीठा सोडा, बस इस तरह हाथ में चिपक जाए, बस इतना ही। अच्छी तरह से मिला लेंगे इसको। देखिए, मैंने घी को अच्छी तरह से मिला लिया है, ये बंधने लगा है। अब इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर कड़ा आटा लगा लेंगे। गुनगुना पानी मैंने लिया हुआ है, हल्का गर्म है ये। अगर आप गुनगुना पानी नहीं डालना चाहती हैं तो हल्का गर्म घी रहे, नॉर्मल पानी से आटा लगाएं। देखिए, इस तरह से आटा मैंने लगा लिया है। ज़्यादा कड़ा है ना ज़्यादा मुलायम, इस तरह से होना चाहिए। आधा घंटा सेट होने के लिए रख देंगे। जब तक आटा सेट हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। देखिए, 250 ग्राम चीनी मैंने लिया है, ये मोटा दाना का चीनी है ये। एक कप चीनी में आधा कप पानी डालेंगे। चीनी का आधा पानी है। इसका चाशनी बना लेते हैं। चिपचिपी चाशनी बना लेंगे, कोई तार नहीं बनाना है। देखिए, चाशनी हो चुका है, चिपचिपा है ये, इस तरह से कोई तार नहीं है। थोड़ी सी फूड कलर डालेंगे, आप अगर नहीं चाहें तो नहीं भी डाल सकती हैं। गैस बंद कर देंगे। इलायची पाउडर डालेंगे। चाशनी ढक कर रख देंगे। चलिए आटा देख लेते हैं। आटा सेट हो गया है, बनाते हैं। इस तरह से थोड़ा मसल लेंगे इसको और चिकना कर लेंगे। आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा बना सकती हैं। देखिए, मैंने सारी लोइयाँ बना ली है। चलिए बनाते हैं। इसका परत थोड़ा मोटा ही रखेंगे। अगर आप नमक वाला बना रही हैं तो पतला परत होता है, मीठा में थोड़ा मोटा परत ही होता है। इस तरह से गोल गोल पूड़ियाँ की तरह बेल लें। देखिए, थोड़ा मोटा ही मैंने रखा हुआ है। ऐसे चिपका दें, एक फोल्ड करके तिकोना इस तरह से इसके कोने पर अंगूठे के सहारा से ऐसे चिपका दें। इसी तरह हम सारे सोहाल बना लेंगे। आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा बना सकती हैं, लेकिन उसका परत थोड़ा मोटा ही होना चाहिए। इस तरह से मोड़कर इसे तिकोना इस तरह से इसको लॉक कर दें ताकि ये खुले नहीं।
देखिए मैंने सारे सोहाल बेल कर तैयार कर लिया है। बनाते हैं। रिफाइंड ऑयल मैंने रख दिया है गरम होने के लिए। हल्का गरम होगा तभी हम डालेंगे। चेक कर लेते हैं पहले। देखिए एक टुकड़ा डालेंगे, हल्का गरम हो गया है। इसी आंच में डालेंगे। एक बार में जितना आ जाए उसी हिसाब से आप बनाइए। हल्का हल्का बबल आने लगे तभी आप सोहाल को डालिए। धीमी आंच में जब ये थोड़ा नीचे से हो जाएगा तो तैरने लगेगा। देखिए तैरने लगा है, इसे पलट देते हैं। इसी तरह हम धीमी आंच में इसको तलेंगे। देखिए ये हल्का कलर इसका आ गया है। हल्की सी आंच तेज कर देंगे, फूल चुका है। इस तरह से धीमा से हल्की सी आंच तेज करेंगे, अधिक तेज आंच नहीं करेंगे। देखिए उलट पलट कर मैंने तल लिया है। इस तरह से हल्का ब्राउन हो गया है, निकाल लेते हैं। गैस को बंद कर देंगे, थोड़ा घी ठंडा हो जाएगा तब दूसरा डालेंगे। देखिए इस तरह से फूला फूला है ये, एक एक परत दिखाई दे रहा है। घी से निकाल कर तुरंत चाशनी में न डालें, एक मिनट रुक कर थोड़ा ठंडा करके हल्का गर्म चाशनी में, चाशनी गर्म है, अधिक गर्म ना हो, इसी में डुबो देंगे। पाँच मिनट इसी में रहने देंगे, फिर निकाल लेंगे। अच्छी तरह से ये चाशनी पी ले। देखिए घी हल्का ठंडा हो गया है, अब दूसरा बैच डालेंगे। इस तरह से हल्का हल्का बबल आने लगे। इसी तरह हम सोहाल को तल लेंगे। पाँच मिनट हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। गर्मा गर्म मीठा सोहाल बनकर तैयार है। खाने में बहुत ही टेस्टी है ये। आप इस दीपावली ये मिठाई अवश्य बनाइए। अंदर तक चाशनी पी चुका है। देखिए देखिए ये मिठाई खाने में बहुत ही खस्ता और कुरकुरा है। इस दिवाली कम सामान में ये मिठाई ज़रूर बनाएं। बिना मावा खोआ कोई भी ड्राई फ्रूट नहीं है ये। थोड़ा सा मैंने बस नारियल का बुरादा डाला हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मीठा सोहाल मिठाई कैसा लगा। Thank you. cookkala की तरफ से आप सभी को HAPPY DIWALI. Thank you.